सो गाइस I hope कि सब लोगों को इस कोर्स में मज़ा आ रहा है। जल्दी से नोडमॉन लिखकर अपनी एपीआई को स्टार्ट कर लेता हूँ। मैं लिखूंगा नोडमॉन इंडेक्स डॉट जे एस, ठीक है। और यहाँ पर ब्राउज़र में मैंने लोकल होस्ट तीन हज़ार को स्टार्ट कर लिया है। अभी यहाँ पर कुछ एंड पॉइंट ऐसा है नहीं मीनिंगफुल, इसलिए कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। बट यहाँ पर अभी हम करने क्या वाले हैं, अ, सबसे पहले तो हम लोग एक, अ, यहाँ पर अपना एक एंड पॉइंट बनाएंगे, जिसके अंदर सबसे पहले मैं इसको, अ, जो हमारा यहाँ पर नोट्स मॉडल है इसको मैं बंद करता हूँ, जो कि स्कीमा बनाकर हमने एक्सपोर्ट किया। उसी के साथ साथ ऑथ डॉट जे एस में मैं यहाँ पर आप लोगों को एक एंड पॉइंट बनाकर दिखाऊंगा। तो सबसे पहले तो ये जो ओ बी जे मैंने बनाया था इसका कोई सेंस नहीं है, इसको मैं मिटा देता हूँ, ठीक है। तो ये जो ऑथ डॉट जे एस है ये कब मुझे मिलेगा, जब मैं जाऊँगा slash A P I slash auth में। ये बात आप लोगों को पती-, पता होनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ आप लोगों को मैं दिखाना चाहता हूँ कि किस तरह से आप लोग रिक्वेस्ट की बॉडी में कुछ भेज सकते हो, ठीक है। तो रिक्वेस्ट की बॉडी में कोई भी चीज़ भेजने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो मैं अगर कुछ इस तरह काम करूँ रिक्वेस्ट डॉट बॉडी, तो मैं रिक्वेस्ट की बॉडी में से कुछ भी जो भी भेजा गया है उसको मैं यहाँ पर निकाल सकता हूँ, ठीक है। बट यहाँ पर मैं क्या करूँगा, जल्दी से, अ, थंडर क्लाइंट खोल के एक न्यू रिक्वेस्ट पर क्लिक करूँगा और उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर लिखूँगा लोकल होस्ट तीन हज़ार slash A P I slash auth, ठीक है। तो मैं जैसे ही सेंड पर क्लिक करूँगा, आप लोग देखना यहाँ पर प्रोसेसिंग रिक्वेस्ट इतना टाइम क्यों ले रहा है, और ये कह रहा है connected to Mongo successfully, undefined इसने प्रिंट कर दिया यहाँ पर, और रिस्पॉन्स में कुछ भेजा नहीं है मैंने, इसलिए ये जो है इतना सारा टाइम ले रहा है प्रोसेसिंग में, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, कैंसिल रिक्वेस्ट पर क्लिक कर दूंगा जल्दी से, कैंसिल रिक्वेस्ट, क्योंकि कोई भी रिस्पॉन्स आया नहीं है, ठीक है। तो एक काम करेंगे हम लोग, रेस्ट डॉट सेंड करेंगे हेलो, ठीक है। अगर मैं रेस्ट डॉट सेंड हेलो करता हूँ तो यहाँ पर मुझे हेलो देखने को मिलेगा, ये मैं आप लोगों को जल्दी से दिखा देता हूँ, ठीक है। तो मैं अगर यहाँ पर सेंड करूँ वापस से तो देखो नीचे दो सौ ओके लिख कर आ गया और हेलो लिख कर आ गया, ठीक है। तो मैं यहाँ पर हेलो भेज सकता हूँ। हमारा सर्वर बहुत अच्छे से चल रहा है, लेकिन नीचे कंसोल में अगर आप लोगों को दिखाऊँ तो अनडिफाइंड लिख कर आ रहा है। अनडिफाइंड क्यों लिख कर आ रहा है, क्योंकि मैंने रिक्वेस्ट की बॉडी में कुछ भेजा नहीं है। चलो ठीक है, अभी मैं क्या करूँगा, रिस्पॉन्स की बॉडी में कुछ भेजूंगा, ठीक है। क्या भेजूंगा आप लोग देखते जाओ। मैं यहाँ पर एक काम करूँगा, मैं भेजूंगा डबल कोट्स लगाकर नेम और यहाँ पर लिखूंगा हैरी, ठीक है। बहुत ही सिंपल सी चीज़ भेज रहा हूँ, एक बहुत ही सिंपल सा जेसन है, उसको मैं भेज रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप लोग देखो, कंट्रोल माइनस कर लेता हूँ इसको मैं ताकि अच्छे से दिखे। तो यहाँ पर देखो मैंने, अ, नेम हैरी यहाँ पर भेजा, अगर मैं इसको सेंड करूँगा यहाँ पर तो हेलो लिख कर आ रहा है, लेकिन, अ, मैंने दो ब्रैकेट लगा दी गलती से। अभी मैं वापस से सेंड करता हूँ और आप लोग देखो ये अनडिफाइंड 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 ही लिख कर आ रहा है। अच्छा एक चीज़ और, एक हेडर में यहाँ पर लगाऊंगा कंटेंट टाइप का, ठीक है। तो कंटेंट टाइप एप्लीकेशन जेसन में करूँगा और क्या अब मुझे देखने को मिलेगा, अभी भी अनडिफाइंड देखने को मिल रहा है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है कि अगर आप लोग इस्तेमाल करना चाहते हो, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी को, तो आपको एक मिडिल वेयर यूज़ करना पड़ेगा। और मिडिल वेयर यूज़ करने के लिए हम लोग ऐप डॉट यूज़ का इस्तेमाल करते हैं और एक्सप्रेस डॉट जेसन यहाँ पर लिखना पड़ेगा। अब अगर मैं इस एंड पॉइंट को हिट करूँगा तो आप लोग देखो नेम हैरी मुझे यहाँ पर देखने को मिल रहा है अनडिफाइंड की जगह। तो अगर मुझे रिक्वेस्ट डॉट बॉडी को यूज़ करना है तो मुझे इस मिडिल वेयर को लगाना पड़ेगा। अब मैं जेसन में डील कर सकता हूँ, मैं जेसन में रिक्वेस्ट भेज सकता हूँ, कंटेंट टाइप एप्लीकेशन जेसन भेजकर ये सारे के सारे काम कर सकता हूँ, ठीक है। तो आई होप ये सबको समझ में आ गया इतना। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा auth dot J S end point है इस पर काम करेंगे, और जब जब हमें मॉडल्स यूज़ करने होंगे तब हम मॉडल्स को भी इंपोर्ट करेंगे और उन पर भी हम लोग काम करेंगे। बट यहाँ पर अभी ऑथ डॉट जे एस में काम कर लेते हैं। अब जो पहला काम जो कि मुझे करना पड़ेगा अपनी ए पी आई के अंदर वो होगा एक यूज़र को क्रिएट करना। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, लिखूँगा क्रिएट अ यूज़र यूजिंग, और यहाँ पर देखो मैं क्या फॉर्मेट यूज़ कर रहा हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं लिख रहा हूँ create a user using post और उसके बाद एंड पॉइंट। कहाँ पर एंड पॉइंट, क्या एंड पॉइंट है इसका, इसका एंड पॉइंट है A P I slash auth, बस ये है, ठीक है। आपको इस पर पोस्ट रिक्वेस्ट मारनी है और डेटा भेजना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, एक यूज़र क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है, और उसी के साथ साथ ये डजेंट रिक्वायर ऑथ, ठीक है, तो इसको जो है ऑथेंटिकेशन की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ऐसा क्यों लिखा मैंने, क्योंकि मुझे यहाँ पर क्लियरली पता चल जाएगा कि ये जो एंड पॉइंट है इसमें आपको लॉग्ड इन होने की ज़रूरत है कि नहीं है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर डजेंट रिक्वायर ऑथ लिख दिया है। अब मैं क्या करूँगा कि मैं एक यूज़र भेजूँगा, एक यूज़र क्रिएट करने के लिए एक यूज़र का डेटा भेजूँगा। वो डेटा किस तरह से दिखेगा, वो, वो डेटा कुछ इस तरह से दिखेगा, नेम हैरी, और क्या है मेरे यूज़र में, मेरे यूज़र मॉडल में और क्या क्या है, नेम, ईमेल, पासवर्ड और डेट। मैं लिखूँगा नेम, उसके बाद मैं लिखूँगा यहाँ पर ईमेल, तो मैं यहाँ पर ईमेल डाल सकता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर कोलन लिखूँगा, फिर यहाँ पर लिखूँगा email at mail dot com, जो भी मेल है आपका, आपके यूज़र का वो आप लिख सकते हो। इसके बाद पासवर्ड है। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को जल्दी से एक बात बता दूं कि पासवर्ड कभी भी प्लेन टेक्स्ट में स्टोर नहीं करना है, उसका रीज़न भी आगे डिस्कस करेंगे, बट अभी के लिए हम लोग प्लेन टेक्स्ट में स्टोर कर रहे हैं पासवर्ड को, और आगे बताऊंगा क्यों नहीं करना है और नहीं करना है तो फिर कैसे करना है, क्या सही तरीका है, ये भी बताऊंगा आप लोगों को, ठीक है। तो पासवर्ड हो गया, ईमेल हो गया, क्या फ़ोन भी है यूज़र में, देखता हूँ, फ़ोन, फ़ोन नहीं है, ईमेल, नेम, ईमेल, पासवर्ड है, और डेट तो बाय डिफ़ॉल्ट ऐड हो जाएगी, ठीक है। तो नेम, ईमेल, पासवर्ड ही है बस, ये तीन चीज़ें मुझे रखनी है। तो ये तीन चीज़ें मैंने यहाँ पर रख ली, और यहाँ पर ये मुझे क्यों एरर दिखा रहा है, okay, name, email, password, bad string, bad string क्यों दिखा रहा है मुझे, यहाँ पर मुझे कॉमा हटाना पड़ेगा। अब मैं सेंड पर क्लिक करूँगा तो देखो यहाँ पर नेम, ईमेल और पासवर्ड यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो एक बात तो तय है कि रिक्वेस्ट डॉट बॉडी को अब मैं रीड कर पा रहा हूँ और मैं रिस्पॉन्स भी सेंड कर पा रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, अगर मैं रिक्वेस्ट डॉट बॉडी को ही सेंड कर दूँ तो क्या मुझे यहाँ पर देखने को मिलेगी रिक्वेस्ट डॉट बॉडी? ऑब्वियसली मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये रिक्वेस्ट डॉट बॉडी यहाँ पर मुझे देखने को मिल गई है। तो एक बेसिक एंड पॉइंट मैंने बनाया है यूज़र को क्रिएट करने का, लेकिन मैंने अभी तक यहाँ पर यूज़र को यूज़ नहीं करा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर मॉडल्स यूज़र में से यूज़र को लेकर आऊँगा, ठीक है।
तो यहाँ पर देखो ये इंपोर्ट हो गया automatically, const user is equal to require slash model slash user. तो ये जो यूज़र मॉडल है वो मैं अब यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं किस तरह से एक नया यूज़र बनाऊंगा, मैं एक नए यूज़र को बनाने के लिए बहुत ही सिंपल सा काम कर सकता हूँ। मैं नए यूज़र को बनाने के लिए यहाँ पर लिख सकता हूँ कि यूज़र इज़ इक्वल टू, मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर const user is equal to user और उसी के साथ साथ रिक्वेस्ट डॉट बॉडी यहाँ पर मैं दे सकता हूँ, ठीक है। और उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, लिख सकता हूँ यूज़र डॉट सेव, ठीक है। और ये काम मैं जैसे ही करूँगा, मेरी ऐप हो गई है क्रैश, देखता हूँ क्या दिक्कत आ गई है। तो ये कह रहा है कि user schema is not defined. तो यहाँ पर मुझे स्कीमा को इंपोर्ट करना पड़ेगा, कहाँ से, मॉन्गूज से पूछते हैं। तो मैं मॉन्गूज लिखूंगा यहाँ पर, mongoose J S dot com. यहाँ पर ये मुझे बताएगा कि स्कीमा मुझे कहाँ से इंपोर्ट करना है। तो मैं स्कीमाज में जाऊँगा और यहाँ पर देखो ये कह रहा है कौन schema is equal to mongoose, कुछ इस तरह से मुझे करना है, ठीक है। तो ये भी कर लेते हैं, ठीक है। सेव किया और अभी यहाँ पर ये मेरी जो रिक्वेस्ट है ये सही चल रही है। सेंड किया तो यहाँ पर देखो ये ऐसे हो गया। क्या मेरा जो यूज़र है वो आया मेरे डेटाबेस में? मोंगोडीबी कॉम्पस खोलता हूँ, आपका अगर खुला हुआ है तो दोबारा खोलने की ज़रूरत नहीं है, बट मैं अपने कंप्यूटर में मोंगोडीबी कॉम्पस को दोबारा से खोल रहा हूँ। यहाँ पर वेट करता हूँ उसके खुलने तक का। यहाँ पर जल्दी से मैं कनेक्ट पर क्लिक करूँगा, मैं अपने लोकल इंस्टेंस से कनेक्ट कनेक्ट हो जाऊँगा, ठीक है। और यहाँ पर मैंने डेटाबेस से कहाँ कनेक्ट किया है, मैंने यहाँ पर डेटाबेस से कनेक्ट किया है मोंगोडीबी, और यहाँ पर जो है आ, ये मैंने कनेक्शन स्ट्रिंग वगैरह दी हुई है इसको। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे कि कहाँ पर कौन सा डेटाबेस हमारा डिफ़ॉल्ट यूज़ हो रहा है। तो मैं यहाँ पर टेस्ट पर अगर क्लिक करूँ तो आप लोग देखो यहाँ पर यूज़र के अंदर मेरा ये यूज़र जो है वो स्टोर हो चुका है, यानी कि ये यूज़र डॉट सेव करके मैं अपने डेटा को यहाँ पर स्टोर कर पा रहा हूँ। तो मैं अगर दोबारा से हिट करूँ इसको अपने थंडर क्लाइंट से, तो आप लोग देखो यहाँ पर दोबारा से ये यूज़र जो है रजिस्टर हो जाना चाहिए। तो मैं रिलोड डेटा करने के लिए यहाँ पर क्लिक करूँगा व्यू पर और रिलोड डेटा पर क्लिक करूँगा। देखो एक और ऑब्जेक्ट यहाँ पर मेरा मोंगोडीबी में ऐड हो चुका है, इसकी आईडी अलग है, इसकी आईडी अलग है, और आप लोग ये चीज़ देख पा रहे होंगे। और डेट जो है वो बाय डिफ़ॉल्ट आ गई है जो भी जिस भी टाइम पर मैंने इसको किया। अब यहाँ पर एक प्रॉब्लम है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि मैं नहीं कर पा रहा हूँ, जैसे कि चेक्स। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पर नेम को खाली छोड़ दूँ और ईमेल की जगह फ़ोन नंबर डाल दूँ, दिखाता हूँ आप लोगों को, और वो भी वैलिड ना हो फ़ोन नंबर, सेंड पर क्लिक करूँ तो यहाँ पर आप लोग देखो कि मेरी एप्लीकेशन क्रैश हो गई। ये करने से मेरी एप्लीकेशन जो है एक एरर थ्रो कर रही है और मैं नहीं चाहता कि मुझे इस तरह के एरर्स देखने को मिले। तो यहाँ पर मेरे पास एक सिस्टम होना चाहिए जिससे कि मैं चेक कर सकूँ कि यार जो भी काम किया जा रहा है वो एक्चुअल में ठीक से किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, किसी तरह के वैलिडेशन का इस्तेमाल करूंगा, और एक अच्छे वैलिडेशन का इस्तेमाल करना एक अच्छी एप्लीकेशन की पहचान है, क्योंकि आप नहीं चाहते कि आपके एंड पॉइंट को कोई भी जो है आपके एंड पॉइंट के साथ कुछ भी कर दे। सबसे पहला काम एक और मैं ये करूंगा कि रिक्वेस्ट डॉट गेट ना करके मैं request sorry router dot get ना करके राउटर डॉट पोस्ट करूँगा। ये बहुत ज़रूरी है। न्यू रिक्वेस्ट में आकर मैं यहाँ पर इसको पोस्ट करूँगा, गेट नहीं करूँगा, ठीक है, क्योंकि मैं चाहता हूँ पोस्ट रिक्वेस्ट में सेंड करूँ।
और यहाँ पर मैं जैसे ही, मैं नहीं चाहता कि यूआरएल के अंदर आए सारा का सारा डेटा, अभी मैं यहाँ पर सेंड करूँगा तो ये कह रहा है प्रॉमिस रिजेक्शन आर डेप्रिकेटेड, लगता है मैंने कोई गलती करी है। ईमेल, हाँ, तो यहाँ पर देखो मैंने नेम रिक्वायर्ड किया था और अभी देखो यहाँ पर ये बिल्कुल ठीक से आ गया है। क्या ये मेरे डेटाबेस में गया? मुझे व्यू रिलोड डेटा पर क्लिक करके देखना होगा, हाँ गया, ठीक है। तो ये काम मैंने कर लिया कि भाई पोस्ट रिक्वेस्ट में भेज रहा हूँ, गेट रिक्वेस्ट में नहीं भेज रहा हूँ। अगर मैं इस पर गेट रिक्वेस्ट भेजने की कोशिश करूँगा, यहीं से भेजता हूँ, तो यहाँ पर एरर आना चाहिए कि भाई कैन नॉट गेट, ठीक है। ये एक एरर आ गया है four not four not found का, तो पोस्ट ही करना पड़ेगा आपको। And it's a good idea आप लोग पोस्ट यूज़ करें, क्योंकि हम डेटा भेज रहे हैं लाइक पासवर्ड। अगर हम इसको गेट से भेजेंगे तो हो सकता है कि आपकी जो लॉग्स वगैरह हैं, लॉग फाइल्स जो होती हैं कंप्यूटर की, उसमें आपका पासवर्ड दिख सकता है, क्योंकि आपका पासवर्ड वगैरह यूआरएल के अंदर ही जाएगा अगर आप लोग गेट रिक्वेस्ट यूज़ कर रहे हैं तो, तो it's a good idea to use post इस तरह के सिनेरियोज़ में, ठीक है। या फिर अगर डेटा बहुत ज़्यादा है तब भी पोस्ट आपको यूज़ करना चाहिए, ठीक है। तो ये, ये तो एक बात हो गई। अभी मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि जो हमारा ऑथ डॉट जे एस है वो बिल्कुल ठीक है अभी, मतलब अगर आप यूज़र पर पूरा भरोसा कर सकते हैं हंड्रेड परसेंट। यूज़र का मतलब क्या है, कोई भी इंसान जो कि आपकी वेबसाइट पर आ रहा है, क्या आप उस पर भरोसा कर सकते हैं? नहीं कर सकते, कुछ भी कर सकता है कोई भी आकर। इसलिए हमें क्या करना है कि अच्छे वैलिडेशंस को प्लेस पर रखना है, और हम चाहेंगे कि वहीं के वहीं, यहीं के यहीं हम मना कर दें, हम बोल दें कि भाई देखो आपको नेम की जगह पर ईमेल नहीं डालना है, या फिर नंबर वैलिड होना चाहिए, ईमेल वैलिड होना चाहिए, इस तरह के कुछ बेसिक चेक्स, क्या नेम एम्प्टी नहीं होना चाहिए, ये सब आपको लगाने आने चाहिए। तो इसी तरह के बेसिक चेक्स हम कुछ आने वाले वीडियोस में लगाने वाले हैं, और हम लोग एक पैकेज का इस्तेमाल करेंगे और उस पैकेज का नाम है एक्सप्रेस वैलिडेटर। तो हम लोग एक्सप्रेस वैलिडेटर का इस्तेमाल करेंगे और वहाँ पर देखेंगे किस तरह से हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक ये Playlist एक्सेस नहीं करी है React की, कहाँ गई ये रही, अगर इसको एक्सेस नहीं करा आप लोगों ने तो इसको ज़रूर एक्सेस करें और यहाँ क्लिक करके सेव करें इस Playlist को, यहाँ क्लिक करके बुकमार्क करें, क्योंकि इसी Playlist के अंदर बहुत धमाका अभी होना बाकी है, काफ़ी धमाका तो हो चुका है। तो देखो यार उन दो projects को जो कि मैंने इनिशियली बनवाए, दोनों ही क्वालिटी projects हैं, मैं आपको बता रहा हूँ। जिसने बनाए हैं उसी को मालूम है। तो अगर आपने बनाए हैं ये दोनों प्रोजेक्ट तो औरों के लिए आप एक कमेंट पोस्ट कर सकते हैं और उनको बता सकते हैं कि यार ये जो प्रोजेक्ट वन प्रोजेक्ट टू थे वो कैसे थे, किस क्वालिटी के थे, क्या मज़ा आया, क्या आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी मिली, क्या React सीखने को मिली फ्रॉम द ग्राउंड अप, ये सब चीज़ें कमेंट में आप लोग बताएं दूसरे लोगों के लिए। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.